हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। 28 फरवरी 2022 और The Hindu News Analysis में आपका स्वागत है। अगर आप इस Newspaper की Pdf कॉपी को डाउनलोड करना चाहते हैं तो आपको मिलेगी Telegram पर, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या सीधा Parivartan IAS Academy Telegram पर लिखकर भी आप लोग सर्च कर सकते हैं। सबसे पहले बात करेंगे, एज you know कि रशिया और यूक्रेन के बीच में युद्ध चल रहा है, उन्हीं सब चीज़ों के बीच में भारत के बहुत सारे सिटीजन वहाँ पर फंसे हुए, उनको कैसे बाहर निकालना है इस चीज़ को लेकर, और यूक्रेन के अंदर कैसे चीज़ें सॉर्ट आउट हो इन सब चीज़ों को लेकर इंडिया का क्या ओपिनियन है, उन सब चीज़ों के बारे में फ्रंट पेज पे बताया गया है। India is engaged with all parties on Ukraine. Bharat की तरफ से फॉरेन सेक्रेटरी साहब की स्टेटमेंट है कि भारत जितनी भी यूक्रेन को लेकर parties, parties in the sense कि यूक्रेन, रशिया और जितने भी कंट्रीज, नेबरिंग कंट्रीज हैं, उनके साथ कंसल्टेशन कर रहा है। इसके अलावा यहाँ पर यह बताया गया, आ, हमारे फॉरेन सेक्रेटरी साहब का ये कहना है कि डायरेक्ट इंटरेस्ट है भारत का इस रीजन के अंदर कंट्रीज़ में भी, और डायलॉग ही एकमात्र एक तरीका हो सकता है। मान लेते हैं युद्ध हो रहा है, युद्ध के बाद भी तो बातचीत होगी। अगर आप आज के ही Newspaper में पढ़ेंगे, अभी आप थोड़ी देर में ही पढ़ेंगे कि यूक्रेन रेडी है, बेलारूस के अंदर डिप्लोमेटिक्स इसके अंदर बातचीत होगी यूक्रेन और रशिया को लेकर। तो आखिरी में सॉल्यूशन तो बातचीत हो, युद्ध हो या ना हो, लेकिन सॉल्यूशन अल्टीमेटली बातचीत के थ्रू ही निकलने वाला था, और उसी चीज़ को लेकर यहाँ पर एक न्यूज़ भी आई है। इसके अलावा भारत के कंसर्न क्या है, भारत की इसमें इसके बाद बताया गया कि भारत के जो कंसर्न डेफिनेटली है कि अगर इस रीजन के अंदर डिस्टर्बेंस क्रिएट होगी तो भारत की इकोनॉमी पर भी इम्पैक्ट पड़ेगा। दूसरा, भारत के बहुत सारे नागरिक यहाँ पर फंसे, उनको बाहर निकालना ये हमारी प्रायोरिटी के अंदर है। इनके अलावा भारत के प्राइम मिनिस्टर साहब ने यूक्रेन और रशिया के प्रेसिडेंट से बात करी। हमारे एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर जो है यूरोपियन की यूरोप की बहुत सारी कंट्रीज़ के जो फॉरेन मिनिस्टर है या ऑफिसर उनके साथ बातचीत कर रहे हैं। इनके अलावा हमारे यहाँ पर न केवल इंटरेस्ट है बल्कि फ्रेंड्स एंड इक्विटीज़ भी इस पर्टिकुलर एरिया के अंदर। इसके बाद यहाँ पर मेंशन किया गया कि भारत के प्राइम मिनिस्टर साहब ने लगभग टू आवर तक एक मीटिंग चली, जिसके अंदर एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर और टॉप डिप्लोमेटिक, जिसके अंदर फॉरेन सेक्रेटरी साहब भी शामिल थे। तो बहुत इंपॉर्टेंट है ये रीजन, और इसके अंदर जो डिस्टर्बेंस क्रिएट हुई है या वॉर की वजह से जो चीज़ें हुई है उसका इम्पैक्ट कैसे पूरी दुनिया पर, चाहे वो भारत हो या पूरी दुनिया की इकोनॉमी पर इम्पैक्ट हो, उन सब के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है ये पूरा का पूरा वॉर, और इसके जो इम्पैक्ट है ये ग्लोबल पॉलिटिक्स पर पड़ेंगे, जियो पॉलिटिक्स पर पड़ेंगे। भारत पर कई तरह के प्रेशर भी है, मैं आपको बताऊंगा, क्योंकि अभी यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में जो रेजोल्यूशन आया था भारत ने अब्सटेन किया था, यानी भारत ना तो रशिया की तरफ था ना यूएसए की तरफ था, हमने वॉकआउट कर लिया था। इसके बाद आज फिर यानी मंडे को एक प्रपोजल आने वाला यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के अंदर, जिसको महासभा बोलते हैं, वहाँ पर भारत की क्या पोजीशन होगी ये एक सवाल होगा। इसके बाद यहाँ पर मेंशन किया गया कि यूक्रेन जैसे जैसे युद्ध चल रहा है और मेनली युद्ध के अंदर कोशिश ये होती है कि उनकी कैपिटल को कब्जा कर लिया जाए, इसीलिए कीव सबसे इम्पोर्टेंट प्लेस है। तो इन सब चीज़ों के बीच में यहाँ के प्रेसिडेंट जो है उन्होंने बताया कि भाई हम प्री कंडीशन बिना किसी कंडीशंस के बातचीत करेंगे बेलारूशियन यूक्रेनियन बॉर्डर के आसपास। और हालांकि ये मानते हैं कि रशिया के इरादों पर उन्होंने उन्हें बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस नहीं है, डाउट है अभी भी। इसके बाद यहाँ पर बहुत सारे जो नागरिक भारत के फंसे हुए हैं उनको सेफली एवैक्यूएट करने के लिए एक ऑपरेशन चलाया गया जिसका नाम है ऑपरेशन गंगा। और वेरियस टाइम पे अफ़गानिस्तान हो, यमन हो या इसके अलावा हमारे कतर के अंदर जो सिटीज़न फंसे थे उनको बाहर निकालने के लिए अलग अलग प्रोग्राम चलाए जाते हैं, लीबिया हो, ठीक है, तो इनको लेकर एक ऑपरेशनल नेम दिए जाते हैं। जैसे यहाँ पर आप देखेंगे ऑपरेशन गंगा है। कल मैंने अपने Telegram ग्रुप पर सवाल भी पूछा था और बड़ा दुर्भाग्य से मैं कहूँगा कि बहुत सारे लोगों ने उसका गलत आंसर दिया और मैंने कल पढ़ाया भी था, Newspaper में भी आया था, तो इसको ध्यान रखिए। इसके बाद यहाँ पर नंबर बताए कि कितने लोगों को बाहर निकाला गया, वो छोड़ दीजिए। इसके अलावा राइट हैंड साइड पेज पर एक और इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, high level probe into Mumbai power outage. Outage शब्द का क्या मतलब होता है? जैसे पावर कट हो जाता है कि टेम्परेरी पीरियड के लिए इलेक्ट्रिसिटी चली जाती है। महाराष्ट्र में पिछले साल अक्टूबर सॉरी पिछले साल नहीं उससे पिछले साल 2020 के अंदर 13 अक्टूबर को दो घंटे का कट लग गया था। अब ये जो आउटेज हुआ था ये नॉर्मल आउटेज नहीं था कि कोई पावर लाइन को जो है सही किया जा रहा था, ये रिपेयरमेंट हो रही थी, नहीं, ये रीज़न ये था कि एक रिपोर्ट आई थी, यूनाइटेड स्टेट बेस्ड एक रिपोर्ट थी जिसने एलिगेशन लगाया था कि इसके पीछे कहीं ना कहीं चाइना रिस्पॉन्सिबल है, एक तरीके से साइबर अटैक हुआ है पावर सप्लाई को लेकर। हालांकि साइबर अटैक सब जो है वो एक उसका ब्रॉड इम्पैक्ट है, तो क्या इसको लेकर एक तरीके से पावर सप्लाई पर अगर आप अटैक कर रहे हैं तो इसका मतलब है कि आप इकोनॉमी को ही कहीं ना कहीं नुकसान पहुंचाते हैं, इकोनॉमी की जो एक तरीके से एक्टिविटीज़ है उसको ही रोक देते हैं। इलेक्ट्रिसिटी बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, अगर आप इंटरनेट भी इस्तेमाल कर रहे हैं उसके लिए भी इलेक्ट्रिसिटी चाहिए, अगर इलेक्ट्रिसिटी नहीं है तो इंटरनेट का भी इस्तेमाल नहीं होगा और एक तरीके से इकोनॉमी जीरो लेवल पर चली जाती है। और इसके अलावा जो अल्टरनेट होते हैं वो अभी इतने वाइबल नहीं कि पूरी इकोनॉमी को रन कर दे बिना इलेक्ट्रिसिटी के। इसके अलावा यहाँ पर मेंशन किया गया कि इसी पूरे कॉन्टेक्स्ट में महाराष्ट्र के जो स्टेट एनर्जी मिनिस्टर है नितिन राउत साहब, इन्होंने कहा कि एक हाई लेवल की इंक्वायरी होगी कि क्या इसके पीछे रिस्पॉन्सिबल था। साइबर सिक्योरिटी, साइबर अटैक ये नए टॉपिक है, लेकिन ये इकोनॉमी के पर्सपेक्टिव से बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। कुछ अच्छी न्यूज़ अगर आप देखेंगे तो पर्टिकुलर आपको अच्छी न्यूज़ तो मिल सकती है कि भाई भारत के नागरिकों को बचाया जाए, लेकिन अभी बहुत सारे नागरिक फंसे हुए हैं। लेकिन कुछ ख़राब न्यूज़ भी आती है जो कि हमारी डेमोक्रेटिक सेटअप के लिए सही नहीं है। जैसे वेस्ट बंगाल के अंदर अभी इलेक्शन हुए, सिविक पोल्स को लेकर इलेक्शन हो रहे हैं या हो चुके हैं, वहाँ पर पॉलिटिकल वॉयलेंस होना ये सबसे ख़तरनाक। किसी भी राज्य में पॉलिटिकल वॉयलेंस होती है जिसके अंदर लोग एक दूसरे की पॉलिटिकल पार्टीज़ पर अटैक करते हैं, ये ख़राब सिचुएशन है और बहुत सारे कैंडिडेट उसके अंदर मारे जाते हैं। तो ये एक डेमोक्रेटिक सेटअप के लिए अच्छी न्यूज़ नहीं है। अब आप लोगों के लिए एक सवाल है, हम बात कर रहे हैं सिविक पोल्स को लेकर या एक तरीके से जो स्थानीय निकाय के चुनाव होते हैं, आप लोगों को नीचे कमेंट करना है कि जो सिविक पोल्स होते हैं इसको कंडक्ट कौन करवाता है। क्या ये हमारा एक तरीके से election commission of India conduct करवाता है या state election commission of India conduct करवाता है? अगर state election commission of India करवाता है तो इसको लेकर, सिविक पोल को लेकर दो इम्पोर्टेंट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट हुए हैं भारत के संविधान में। उन कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट या संविधान संशोधनों के बारे में आप नीचे कमेंट करेंगे। ये आपके लिए दो पार्ट में सवाल है कि कौन कंडक्ट करवाता है और ये कौन से कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के थ्रू कनेक्टेड है। इसके बाद यहाँ पर मेंशन किया गया कि भारत के बहुत सारे नागरिक अभी भी यूक्रेन के अंदर फंसे हुए हैं, उनको बाहर निकालने के लिए एवैक्यूएशन को लेकर जो प्रोग्राम्स चलाए जा रहे हैं उनके बारे में बताया गया। लेकिन कुछ इश्यूज़ भी आ रहे हैं क्योंकि बड़ी संख्या में अगर आप देखेंगे, मान लेते हैं ये यूक्रेन है और यूक्रेन से अगर भारत के नागरिकों को निकाला जा रहा है रोमानिया के थ्रू या पोलैंड के थ्रू या हंगरी के थ्रू या स्लोवाकिया से कॉन्टेक्ट किया जा रहा है, ठीक है, तो अगर नागरिकों को निकाला जाएगा तो इसके लिए यहाँ पर एक तरीके से कोऑर्डिनेशन बहुत ज़रूरी है। कई बार अभी एक रिपोर्ट आई थी यूक्रेन जो है वो अपने नागरिकों को ये चाहता कि फाइट करे अपनी कंट्री के लिए, तो कई बार थोड़ा रिस्ट्रिक्शन होता है मूवमेंट को लेकर, इसीलिए जो एवैक्यूएशन प्रोग्राम है या एक मिशन है, ऑपरेशन है, उसको लेकर थोड़ी सी समस्याएं आ रही है। इसके अलावा यहाँ पर ये बताया गया अलग अलग जो स्टूडेंट्स हैं उन्होंने रिएक्ट किया कि सिचुएशन कैसी है, वहाँ पर आ, पानी की शॉर्टेज है, फूड की शॉर्टेज है। और इसके अलावा भारत जितनी भी एम्बेसीज़ है अलग अलग कंट्रीज़ के अंदर, हंगरी, रोमानिया, पोलैंड, यूक्रेन, इनके अंदर एक तरीके से हाई लेवल के ऑफिशियल डिप्लॉयड किए गए हैं और वेरियस पार्टीज़ से कॉन्टैक्ट किया जा रहा है, चाहे वो रशिया ही क्यों ना हो, क्योंकि रशिया भी एक इंपॉर्टेंट पार्टी इस पूरे सिनेरियो के अंदर है। तो उन्हीं सब चीज़ों के बारे में बताया गया। कुछ इश्यूज़ आ रहे हैं बॉर्डर को लेकर, क्रॉसिंग को लेकर कुछ इश्यूज़ आ रहे हैं। हालांकि बहुत सारे कंट्रीज़ के नागरिक यहाँ पर फंसे हुए हैं, ऐसा नहीं कि केवल इंडिया के, फ्रेंच, पोलिश, इंडियन, नाइजीरियन, बहुत सारे कंट्रीज़ के सिटीज़न यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे। और भारत का जो ऑपरेशन है अपने नागरिकों को निकालने के लिए दुनिया भर में माना जाता है कि सबसे सक्सेसफुल रहा है। जैसे वंदे भारत मिशन रहा हो, इसके अलावा अगर आप देखेंगे चाहे वो संकट मोचन हो, देवी शक्ति हो, इवन अभी 2022 में जो इस मिशन का नाम दिया गया ऑपरेशन गंगा मिशन, तो इस तरह के मिशन हमने सक्सेसफुली कंडक्ट किए। तो होप कि जो अभी भी बारह तेरह हज़ार जो बच्चे अभी भी हैं वहाँ पर, उनको भी वापस जल्द से जल्द निकाला जाएगा। कल मैंने एक सवाल पूछा था, फिर रिपीट कर रहा हूँ वही सवाल सेम कि यूक्रेन जो है किन कंट्री से अपनी बाउंड्री शेयर करता है, यूक्रेन किस कंट्री से अपनी बाउंड्री शेयर नहीं करता है। और बड़े दुर्भाग्यपूर्ण मुझे कहना पड़ रहा है कि अभी भी मेंशन किया गया 36% लोगों ने मोल्डोवा को इसको टिक किया है और इसके बिल्कुल नेबरिंग कंट्री में अगर आप देखेंगे सबसे पहले मोल्डोवा आता है, ठीक है, और सबसे ज़्यादा उसको टिक किया गया। मैपिंग करिए, प्रैक्टिस करिए, मैं रोज़ प्रैक्टिस करवाता हूँ, अगर आप खुद से प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो ये काम नहीं करेंगे। मैं आज फिर आपको बता रहा हूँ, सारी कंट्री आपके सामने विजिबल है, इन कंट्रीज़ को देखिए और कमेंट करिए नीचे कि यूक्रेन किन किन कंट्री से अपनी बाउंड्री शेयर करता है। ज्योग्राफिकली बहुत इंपॉर्टेंट ये चीज़ें, ब्लैक सी को लेकर, कैस्पियन सी को लेकर सवाल हुए हैं और आने वाले टाइम में भी होंगे। तो ये एक सवाल है, फिर से सब आपको विजिबल है बाउंड्री यहाँ से, ठीक है, आप कमेंट करेंगे। इसके अलावा कल हमने पढ़ा था कि एक एयर एक्सरसाइज इंद्रधनुष जो यूनाइटेड किंगडम के साथ होती, उसके बाद भी बड़ी संख्या में एक गलत की, हालांकि क्लोज था लेकिन गलत का परसेंटेज सबसे ज़्यादा है, तो इनको ध्यान रखिए और करेक्शन रखिए, एक एक्यूरेसी होनी चाहिए आपकी। इसके बाद यहाँ पर बात करेंगे कि भारत के सामने यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली या संयुक्त राष्ट्र की जो महासभा है उसके अंदर एक रेजोल्यूशन जब लेकर आया जाएगा तो ये पार्ट भारत के लिए थोड़ा डिफ़िकल्ट होगा, क्योंकि इसके अंदर जितनी भी member country, United Nation Security Council में तो 15 ही कंट्री है, 5 परमानेंट 10 नॉन परमानेंट, लेकिन यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली में तो सारी कंट्रीज़ का रिप्रेजेंटेशन है। उस कॉन्टेक्स्ट में भारत के सामने ऑप्शन क्या होंगे, ये बड़े सवाल है। यहाँ पर प्रेशर है भारत की, भारत के ऊपर यूनाइटेड स्टेट्स का, यूरोपियन कंट्रीज़ का, वो चाहते हैं कि रशिया को कम्प्लीटली आइसोलेट कर दिया जाए, कम्प्लीटली एक तरीके से उसको अलग थलग जिसको बोलते हैं ना, वो कर दिया जाए। अभी यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में एक रेजोल्यूशन आया था 8979, हालांकि इस तरह के नंबर को आप ध्यान भी रख सकते हैं, नहीं भी रख सकते हैं, दोनों इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, ठीक है। जब भी कोई प्रपोजल पास हो जाता है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। इसके अंदर कंडेम किया जाता था, कंडेम किया गया था रशिया के एक्शन को, हालांकि बाद में क्योंकि रशिया को वीटो पावर है, वीटो पावर का मतलब होता है पूरे डिसीजन को ही वो कैंसिल करवाने की स्पेशल पावर उसके पास है, नेगेटिवली वोट कर सकता है, ठीक है। तो उसके बाद वो प्रपोजल पास नहीं हुआ था, रेजोल्यूशन जो है पास नहीं हुआ था।
इसके बाद इसी चीज़ को लेकर, क्योंकि लगभग 80 कंट्रीज़ ने इसको मेजोरिटीली सपोर्ट किया था और 193, 193 कंट्री है total United Nation General Assembly के अंदर। अगर यहाँ पर मेंशन किया गया कि अगर ये resolution again United Nation General Assembly के अंदर आता है तो क्या इसका इम्पैक्ट पड़ेगा और भारत के ऊपर प्रेशर ये होगा कि ऐसी सिनेरियो के अंदर भारत किस तरीके से वोट करता है। यूरोपियन डिप्लोमेट ये बोल रहे हैं कि भारत के ऊपर है कि उसको एग्रेसर का साथ देना है कि विक्टिम का साथ देना है। इसके अलावा भारत के ऊपर कई तरह के प्रेशर भी, जैसे स्टेटमेंट आ रही है कि भारत को डिसाइड करना है कि वो चाइना, सीरिया और वेनेजुएला जैसे एक तरीके से कंट्रीज़ के साथ खड़ा रहना चाहता है, इस तरह के इश्यूज़ क्रिएट होना चाहता है, या एक जहाँ पर ग्लोबल, लार्जर ग्लोबल एरिना है, यानी पूरी दुनिया में से बड़ी कम्युनिटी जो सपोर्ट करती है उनके साथ खड़े होना, ये अब आप इंडिया को डिसाइड करना। तो इंडिया के लिए ये एक डिफ़िकल्ट वोटिंग होगी, क्योंकि ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस में मान लेते हैं मेजोरिटी ही एक तरीके से यूक्रेन के फेवर में जा रही है, तो उस कॉन्टेक्स्ट में भारत के सामने क्या ऑप्शन होंगे, ये सवाल होने वाले हैं। और इन सब के बीच में रशिया ने thanks करा इंडिया का कि भाई आपने बहुत अच्छा काम किया, किसी का पक्ष नहीं लिया और अनबायस्ड डिसीज़न लिया। तो ये सारी चीज़ें भी है। रशिया हमारा बिल्कुल एक बेस्ट अलाइज है अगर आप देखेंगे हिस्टोरिकली भी, लेकिन कई सारे फैक्टर होते हैं ह्यूमैनिटेरियन में। अगर आप एक हवा जो है बिल्कुल उनके अगेंस्ट है तो उस कॉन्टेक्स्ट में भारत के सामने ऑप्शन क्या होंगे, ये बहुत डिप्लो डिफ़िकल्ट और डिप्लोमेटिक चॉइसेस होती है कंट्री के सामने। इसके बाद यहाँ पर मेंशन किया गया कि भारत और फ्रांस के बीच में एक डिफेंस को लेकर एग्रीमेंट होने वाला है। ये इंजन को डेवलप करेंगे जॉइंटली डीआरडीओ हम इंडिया का और सेफ्रान करके जो है वो फ्रांस का। ये इंजन एयरक्राफ्ट जो है डील करने को लेकर एक एग्रीमेंट कुछ आने वाले कुछ दिनों में, महीनों में साइन हो सकता है और one two five K N engine जो है इसको डेवलप करेंगे भारत और फ्रांस, और भारत की तरफ से डीआरडीओ शामिल होगी और फ्रांस की तरफ से सेफ्रान करके इसके अंदर पार्टिसिपेशन करेगी। इसको लेकर एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर साहब अभी फ्रांस के अंदर जब गए थे तब उन्होंने डिस्कशन किया था इस चीज़ को लेकर, और इससे पहले 2021 दिसंबर के अंदर फ्रांस की जो DEFENCE मिनिस्टर वो इंडिया के अंदर आई थी। इन सब के बीच में भारत के DEFENCE मिनिस्टर साहब ने पार्लियामेंट के अंदर भी कहा था कि हम लोग जॉइंटली इंडियन कंपनी या किसी फॉरेनर कंपनीज के साथ जो है वो इसको लेकर डिस्कशन करेंगे, एग्रीमेंट करेंगे, और वही चीज़ें यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि इंडिजिनियसली इंजन को पावर करेगा लाइट कम्बैट एयरक्राफ्ट वेरिएंट्स को और A M C A variants को। और इसके अलावा यहाँ पर यह बताया गया कि ए एम सी ए जो है ये two thousand nineteen nine, sorry, two thousand nine के आसपास हमें देखने को मिलता है और ये ट्विन इंजन स्टील्थ एयरक्राफ्ट जो है वो डेवलप करने को लेकर काम किया जा रहा है। यहाँ पर जो शब्द इस्तेमाल किया गया है स्टील्थ, इसके बारे में आपसे डिस्कस करूँगा। इसके बाद यहाँ पर ये बताया गया कि फ्रांस के साथ जैसे ही एग्रीमेंट पास हो जाता है तो ये डेफिनेटली एक गेम चेंजर होगा और इसको स्पेशल पर्पज़ व्हीकल के साथ तैयार किया जाएगा या बनाया जाएगा, मैन्युफैक्चर किया जाएगा। कई बार ये जो टेक्नोलॉजी है वो इस्तेमाल की जाती है, ये बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रहती है, जिसका नाम है स्टील्थ। स्टील्थ का मतलब है एक ऐसी मिलिट्री टेक्नोलॉजी जो इंटेंट करती है व्हीकल को इस तरीके से बनाने में कि, अ, ये मिसाइल बिल्कुल इनविजिबल जैसी हो जाती है, इन एनिमी के रडार में नहीं आती या इलेक्ट्रॉनिक डिटेक्शन इसका पॉसिबल नहीं होता। सिंपल शब्दों में ये होता है। स्टील्थ का मतलब अपने आप को हाइड करने वाली टेक्नोलॉजी कि जिस, जिस, अ, टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल के बाद, अ, चाहे मिलिट्री एयरक्राफ्ट हो या सबमरीन्स हो, उसको आइडेंटिफाई करना, उसको रडार में एक तरीके से एक्सेस करना आसान नहीं होता। ये बहुत इंपॉर्टेंट टेक्नोलॉजी है और मॉडर्न डेज में स्टील्थ टेक्नोलॉजी पर बहुत ज़्यादा फोकस भी किया जाता है। इन सब के बीच में यहाँ पर एक बार फिर से इंडिया एंड श्रीलंका के को लेकर एक न्यूज़ आती है। इंडिया एंड श्रीलंका के बारे में अभी रिसेंट में न्यूज़ आई कि वहाँ के, अ, सरकार ने भारत के कुछ फिशरमैन को फिर से अरेस्ट किया है। भारत और श्रीलंका के बीच में फिशरमैन को लेकर जो इशू है ये, अ, हाई लेवल का एक इशू है और कंटिन्यू इसको लेकर हम देख रहे हैं कि ये डिबेट में रहता है। अब फिर से ये टॉपिक जो है वो न्यूज़ में है। हालांकि भारत और श्रीलंका के बीच में अगर आप देखेंगे इश्यूज़ तो वैसे बहुत सारे हैं, लेकिन ये वाला जो इश्यूज़ है पिछले कई दिनों में न्यूज़ में है और ये डेफिनेटली एक सीरियस इशू है। इसको लेकर कुछ कॉन्टिनेंटल या ज्योग्राफिकल जो मैरीटाइम इश्यूज़ है या मैरीटाइम बाउंड्रीज़ होती है उसको लेकर मैं थोड़ा सा आपको बताऊंगा कि बाउंड्रीज़ को कैसे हम लोग डिसाइड करते हैं, क्या प्रोसीजर होता है। देखिए यहाँ पर अगर आप ओशियन को देखेंगे तो ऐसे डिवाइड किया जाता है ओशियन को। जैसे सबसे पहले ये येलो कलर की जो पट्टी होती है ये इसको बोलते हैं टी एस बी यानी टेरिटोरियल सी बेसलाइन। ये तो हमारी टेरिटरी हो गई है सीधी सीधी, इसमें कोई इशू नहीं है। इसके बाद यहाँ पर ये जो तीन, अ, ये यहाँ पर नॉटिकल माइल्स में जो है वो काउंट किया जाता है, ठीक है। एक अगर आप देखेंगे जो, अ, हमारी एक तरीके से लैंड बाउंड्री होती है उसको हम करते हैं सिंपली किलोमीटर में काउंट, लेकिन जो ओशियन या मैरीटाइम बाउंड्री होती है उसको नॉटिकल माइल्स में काउंट किया जाता है। इसके बाद तीन नॉटिकल माइल्स तक होता है सी डब्ल्यू यानी कोस्टल वाटर होता है। इसके बाद आता है ट्वेल्व नॉटिकल माइल्स तक। ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि ट्वेल्व नॉटिकल माइल हमारी टेरिटोरियल सी है, यानी टेरिटोरियल सी ये बाउंड्री होगी। इसके बाद ट्वेंटी फोर नॉटिकल माइल्स तक कॉन्टिजियस जोन होता है और यहाँ तक ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है, एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन होता है टू हंड्रेड नॉटिकल माइल्स तक, ठीक है। इसके बाद आ जाता है कॉन्टिनेंटल शेल्फ करके, ठीक। यानी भारत को 200 नॉटिकल माइल्स तक एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन है, यानी एक एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन का सिंपल सा मतलब होता है कि हमें इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ को लेकर वहाँ पर स्पेसिफिक राइट जो है वो आपको देखने को मिलेंगी, ठीक है। और कॉन्टिनेंटल सेल्फ में जो एक तरीके से मूवमेंट हो सकती है सबको, इसके बाद जो है वो सभी पार्टीज़ को राइट होते हैं। आप लोगों के लिए एक सवाल है, बहुत ही सिंपल सा है। नॉटिकल माइल्स में अगर आप इसको इक्विवेलेंट करेंगे किलोमीटर्स में, तो एक नॉटिकल माइल्स में कितने किलोमीटर होते हैं वो आप आइडेंटिफाई करिए और उसको कमेंट करिए नीचे। इसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे प्राइम मिनिस्टर साहब के जो मन की बात प्रोग्राम होता है, मंथली एक प्रोग्राम होता है, उसके अंदर कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ों के बारे में डिस्कशन किया गया, उसके बारे में थोड़ा सा देखेंगे। Take pride in Tamil says prime minister Modi, और इसके अलावा उन्होंने बहुत सारी चीज़ों को लेकर डिस्कशन किया गया, तो देखेंगे क्या इंपॉर्टेंट है। तमिल माना जाता है कि भारत की एंशिएंट लैंग्वेज में से एक है, यानी one of the ancient Sanskrit important है। उसके बाद काफ़ी क्लोज मानी जाती है कि तमिल भारत की उन पुरानी लैंग्वेज में से एक है जो कि एंशिएंट हिस्ट्री जो है इसके अंदर आपको देखने को मिलेगी। इसके अलावा यहाँ पर मदर टंग के बारे में मेंशन किया गया कि मातृभाषा को लेकर अगर आप नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के अंदर देखेंगे वहाँ पर भी मदर टंग को लेकर प्रमोट किया गया कि इसके अंदर ही लैंग्वेज को प्रमोट किया जाए। इसके बाद यहाँ पर यह बताया गया कि भारत ही नहीं दुनिया भर में मदर टंग को लेकर काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंटली डिस्कस किया जाता है, लेकिन भारत क्योंकि डाइवर्सिटी बहुत ज़्यादा है लैंग्वेज को लेकर, डायलेक्ट्स को लेकर और ऑफिशियल लैंग्वेज से लेकर अनऑफिशियल लैंग्वेज में बहुत सारी आपको लैंग्वेज देखने को मिलेगी। Hindi के बारे में बताया कि 2019 के अंदर ये रिपोर्ट है कि Hindi दुनिया में तीसरी नंबर पर आती है स्पीकिंग पॉपुलेशन के हिसाब से, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। एक सूरीनेम के Hindi पोइट के बारे में उन्होंने मेंशन किया गया, सुरजन परोही करके, और इन्होंने बहुत सारे काम किए हैं, उनके एक तरीके से जीवन यापन का एक इम्पोर्टेंट साधन ये बना है। इसके बाद तंजानिया के जो सिबलिंग्स है किली पोल और उनकी सिस्टर नीमा, इनको अगर आपने इंस्टाग्राम पे ज़रूर देखा होगा, किली पोल करके आप लिखेंगे तो ये बेसिकली भारत के म्यूज़िक पर एक तरीके से रिएक्ट करते हैं, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर अगर आप देखें इनके बारे में मेंशन किया गया, रिसेंटली तंजानिया की एम्बेसी ने इनको ऑनर भी किया था, इनका एक तरीके से सम्मान भी किया था। इसी तरीके से प्राइम मिनिस्टर ने former Kenyan prime prime minister Raila Odinga की जो डॉटर है उनके बारे में बताया गया कि उनकी एक तरीके से ब्रेन ट्यूमर की सर्जरी के बाद आईसाइट जो है वो ख़त्म हो गई थी, तो आयुर्वेदिक ने कैसे एक तरीके से कमाल किया इसके अंदर, और केरला के अंदर एक आयुर्वेदिक हॉस्पिटल उसका एक इम्पोर्टेंट रोल इसके अंदर रहा है। इनके बाद 8 मार्च को क्योंकि इंटरनेशनल वुमेन डे होता है, इस दौरान भारत की महिलाएँ कैसे हर सेक्टर के अंदर लीड कर रही है उसके बारे में मेंशन किया गया, और कैसे रिपब्लिक डे के अवसर पर हमारी जो बेटियाँ हैं वो कैसे मॉडर्न फाइटर जेट्स को उड़ा रही है। इसके बाद सैनिक स्कूल्स के अंदर एडमिशन्स की बात हो या भारत के अंदर जितने भी स्टार्टअप्स हुए हो उनके अंदर हाफ जो स्टार्टअप्स है उनके अंदर डायरेक्टरेट्स का जो रोल है वो महिलाएं इस टाइम पर निभा रही है। ये एक इंपॉर्टेंट डिस्कशन किया गया। रही बात मैटरनिटी लीव को लेकर, मैटरनिटी लीव को बढ़ाया गया है, यानी जो मातृत्व अवकाश होता है उसको बढ़ाया गया है। इसके अलावा कॉमन एक तरीके से अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करने के लिए महिलाओं और पुरुषों की जो शादी की मिनिमम एज है उसको कॉमन करने को लेकर भी आ, सरकार प्लानिंग कर रही। हालांकि एज कॉमन की जाए ना किया जाए इसको लेकर भी अलग-अलग ओपिनियन आपको देखने को मिलेंगे, डिबेट आपको देखने को मिलेंगे, लेकिन ये एक प्रपोजल है। इसके बाद क्योंकि आज 28 फरवरी है, 28 फरवरी को नेशनल साइंस डे हम लोग सेलिब्रेट करते हैं और ट्रिब्यूट किया गया सी वी रमन साहब को कि उन्होंने हमें भी अपने बच्चों को एक साइंटिफिक टेम्परामेंट की तरफ एक तरीके से लेकर जाना चाहिए, साइंटिफिक टेम्परामेंट को लेकर काम करना चाहिए, ठीक है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट इस तरह की चीज़ें। हमने फ्रंट पेज भी पढ़ा था पावर आउटेज को लेकर, उसी चीज़ को लेकर अगर आप देखेंगे एक सोशल मीडिया को लेकर भी साइबर अटैक बार बार होते हैं। जैसे यहाँ पर बीजेपी के प्रेसिडेंट के ट्विटर अकाउंट को जो हैक किया गया और ट्विटर अकाउंट को हैक करने के बाद बेसिकली इससे पहले हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब के अकाउंट को भी हैक किया गया था कुछ टाइम के लिए। तो इसमें क्या मेंशन किया गया अभी वो जो कि ट्वीट्स यूक्रेन क्राइसिस को लेकर हुए और क्रिप्टो करेंसी को लेकर ट्वीट किए गए। मैंने, हमने पढ़ा था कि भाई बजट जब सेशन आया था तो बजट के अंदर ये प्रोविज़न था कि क्रिप्टो करेंसी पर भारत सरकार 30% टैक्सेशन लगाएगी और उसके बाद से काफ़ी ज़्यादा डिबेट भी हो रही है कि क्या भारत के अंदर क्रिप्टो करेंसी बैन होने वाली लीगल है इलीगल है, इन सब चीज़ों को लेकर डिबेट है। इनके अलावा हमने ये भी पढ़ा था कि RBI खुद की एक सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी को लॉन्च करने वाला है। इसके बीच में जो काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं कि क्या भारत के अंदर ये जो टैक्सेशन लगेगा या हम लोग ये अगर आप देखें साइबर सिक्योरिटी को लेकर, साइबर सिक्योरिटी को लेकर, क्रिप्टो करेंसी को लेकर लगातार भारत सरकार इसको लेकर डिस्कशन कर रही है, लेकिन इस तरह की चीज़ें होना ये डेफिनेटली एक सीरियस इश्यू है। और इसके बाद हमारी एक बहुत इंपॉर्टेंट टीम है जिसको कंप्यूटर इमरजेंसी रिस्पांस टीम है, ये इन्वेस्टिगेशन करती है इस तरह की अगर कोई अटैक होता है, साइबर अटैक होता है। तो साइबर अटैक 2022-23 या अगर आप देखें ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी का सबसे बड़ा नुकसानदेह है। और आने वाले टाइम में वॉर जो है ज़रूरी नहीं कि बाउंड्री पर लड़े जाएंगे, वो आपके साइबर अटैक के थ्रू भी, यानी आप अगर आप DEFENCE सिस्टम को ही इनएक्टिवेट कर दोगे तो वो साइबर अटैक का खतरनाक रूप आपको देखने को मिलेगा। इसके बाद हम लोग जाएंगे World Affairs में, दुनिया में क्या चल रहा है। दुनिया में अभी फ़िलहाल के लिए एक ही चीज़ चल रही है, वो है यूक्रेन, यूक्रेन एंड यूक्रेन करके। खैर उन सब चीज़ों के बीच में भी कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हम ढूंढेंगे और कुछ नई चीज़ें क्या है इस पूरे वॉर सिनेरियो के अंदर वो भी हम लोग पढ़ेंगे।
यूक्रेन क्राइसिस की वजह से सबसे बड़ी दिक्कत क्या हुई है? मैंने बताया था कि बहुत सारी कंट्रीज़ के साथ यूक्रेन बाउंड्री शेयर करता है और अगर किसी कंट्री में युद्ध होता है तो उसका इम्पैक्ट क्या पड़ता है कि रेफ्यूजी क्राइसिस बहुत ज़्यादा हो जाता है, लोग जो है वो एक सेफ प्लेस की तरफ जाना शुरू करते हैं। तो यही चीज़ें आपको यहाँ पर भी देखने को मिलेगी। ठीक है, तो यानी बड़ी संख्या में लोग अलग-अलग बॉर्डर्स पर क्रॉस कर रहे हैं, ये अपने आप में एक चैलेंजिंग सिचुएशन है। इसके बाद यूक्रेन एग्री है कि वो रूस से बातचीत करने को रेडी है, बेलारूस बॉर्डर पर बातचीत होने की पॉसिबिलिटी है। क्या इसमें चीज़ें निकलेगी क्या नहीं निकलेगी वो अपने आप में इम्पोर्टेंट होगी। लेकिन इन सब के बीच में रशिया के प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन ने कहा है कि न्यूक्लियर फोर्सेस को हाई अलर्ट पर रहने के लिए कहा है कि भाई जितने भी चीफ एक तरीके से न्यूक्लियर डिटरेंस फोर्सेज है वो हाई अलर्ट पर है। और इसके अलावा बैलिस्टिक मिसाइल को लेकर हो, क्योंकि ये किसी भी कंट्री का बैकबोन है और मॉस्को यानी रूस के पास जो है सेकंड लार्जेस्ट आर्सेनल है न्यूक्लियर वेपन्स के मामले में। इसके अलावा इन सब सिनेरियो के बीच में एक इंटरनेशनल बॉडी काफ़ी ज़्यादा एक्टिवेट हो गई है, इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी, और उन्होंने उनके गवर्नर्स की हाई लेवल पर मीटिंग करवाई। वीना हेडक्वार्टर है, यूनाइटेड नेशन की न्यूक्लियर वॉचडॉग है और बेसिकली एटॉमिक एनर्जी को लेकर ये नज़र रखती है कि कहीं इसका इस्तेमाल न्यूक्लियर वेपन के को लेकर ना हो या न्यूक्लियर एक तरीके से वेपन के इस्तेमाल को लेकर ना किया जाए, इसको लेकर काफ़ी इंपॉर्टेंट है। मैंने पहले ही भी बताया था न्यूक्लियर वेपन का इस्तेमाल एक ही बार हुआ है इतिहास में, ठीक है, जापान के अंदर अटैक हुए थे और उसका इम्पैक्ट अब तक हम देख रहे हैं। वो तो बहुत छोटी क्वांटिटी में न्यूक्लियर अटैक था। अगर आज के टाइम पे न्यूक्लियर अटैक हुआ तो इसका मतलब ये होगा कि कंट्रीज पूरी की पूरी बर्बाद होने की कगार पर होगी और उसका रिजल्ट जो है वो बिल्कुल तबाही, उसमें जंग जीती नहीं जाती, जंग का एक अलग ही रूप आपको देखने को मिलेगा। तो ये चीज़ें हैं। लेकिन इन सब के बीच में यहाँ पर वेस्टर्न कंट्रीज़ ने रशिया की फाइनेंशियल मार्केट को तोड़ने के लिए या इकोनॉमी को आप डैमेज करने के लिए और ज़्यादा स्ट्रिक्ट डिसीजन लिए है कि स्विफ्ट उनको बैन करने को लेकर प्लानिंग कर रही है। स्विफ्ट बैन का क्या मतलब होता है? स्टार्टिंग में जब प्रशांत धवन सर का वीडियो आया था तब मुझे भी लग रहा है स्विफ्ट कुछ अलग चीज़ होती है, लेकिन बाद में पता चला कि स्विफ्ट बहुत ही सिंपल सा और एक इम्पोर्टेंट पर्सपेक्टिव होता है। जैसे अगर मान लेते हैं आज आप यूट्यूब पे ये वीडियो पढ़ रहे हैं, जितने भी यूट्यूबर्स हैं जिनकी पेमेंट आती है, पेमेंट आती है डॉलर्स के अंदर, ठीक है, और उसके लिए जैसे वो आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र करना है तो आपको चाहिएगा स्विफ्ट कोड। और स्विफ्ट कोड जैसे अगर मान लेते हैं मैं एक पर्टिकुलर डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करता हूँ तो मेरी जो ब्रांच होगी उसमें हो सकता है कि पूरे डिस्ट्रिक्ट की ब्रांचेज के अंदर केवल एक स्विफ्ट कोड हो। तो स्विफ्ट बेसिकली ग्लोबल फाइनेंशियल आर्टरी है जो अलाउ करता है स्मूथ और रैपिड ट्रांसफ़र को across the border money transfer करने में। और ये इसका फुल फॉर्म होती है society for world wide inter bank financial telecommunication करके। 1973 में क्रिएट किया गया था, बेल्जियम में इसका हेडक्वार्टर है और स्विफ्ट में 11,000 बैंक्स कनेक्ट किए गए हैं, 200 कंट्री इंस्टीट्यूशन में ये फंक्शन करता है। और माना जाता है कि ऐसा नहीं कि आपका कोई हाई स्ट्रीट बैंक आप, आप गांव में गए और स्विफ्ट में आप ट्रांजैक्शन कर रहे हैं, नहीं। देखिए स्विफ्ट में ट्रांजैक्शन होता है अक्रॉस द बॉर्डर, यानी जैसे डॉलर में अगर करेंसी आपको पैसे भेजे जा रहे हैं तो वो यूएस से ट्रांसफ़र हो रहे हैं, तो आपको मैसेज आता है। ये बिल्कुल ये इन्होंने जो मेंशन किया गया है कि आपको इंस्टेंट मैसेजिंग होता है, मेल आता है कि भाई आपको पेमेंट रिलीज़ कर दी गई है, और जैसे ही आपको अराइव हो जाएगा तब भी मैसेज आता है कि आपकी पेमेंट जो है वो आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दी गई है। तो इसको लेकर ये माना जाता है कि सबसे खतरनाक रिस्ट्रिक्शन करने वाला है। हालांकि रशिया की इकोनॉमी अगर आप कंपेयर करेंगे इंडिया की इकोनॉमी से भी लगभग आधी है, और रशिया की जो करेंसी रूबल है वो भी लगभग पॉइंट नाइन सेवन के आसपास, पॉइंट नाइन सिक्स के आसपास, नाइन सेवन के आसपास अभी आपको देखने को मिलेगी। इसके अलावा यहाँ पर ये सबसे स्ट्रिक्ट एक तरीके से बोल सकते हैं कि ये रिस्ट्रिक्शन इसके ऊपर लगेंगे, और पहले से ही रशियन इकोनॉमी जो है वो बहुत अच्छी कंडीशन में नहीं है, और इसका असर ये होगा भारत जैसी कंट्री पर जिसका जो हम लोग ट्रेड करते हैं रशिया से, कि उस पर भी इन सब सैंक्शन का असर पड़ेगा। और अगर यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने कोई रेजोल्यूशन पास किया तो भारत के ऊपर काफ़ी ज़्यादा प्रेशर भी क्रिएट होगा रशिया को लेकर। तो काफ़ी चीज़ें आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। तो ये सब चीज़ें बताई गई है कि एयर स्पेस को हम लोग बंद कर रहे हैं, इनके इनके अका इनके जो एसेट है उनको सेज कर रहे हैं, फ्रीज कर रहे हैं, वो सारी चीज़ें इसके अंदर मेंशन करी गई। इनकी मीडिया आउटलेट को भी बैन किया जा रहा है कि आप एक फेक एजेंडा प्रोपेगेंडा जो है वो यहाँ पर न फैलाएं। इसके बाद यूनाइटेड नेशन ने कोलंबो के जो एफर्ट्स है उसको लेकर ये बताया कि भाई आपके जो एफर्ट्स है ह्यूमन राइट्स को लेकर ये सही नहीं है, आपकी जो अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए थी ह्यूमन राइट के वॉयलेशन को लेकर। श्रीलंका काफ़ी चीज़ों को लेकर जो है न्यूज़ में रहता है, ह्यूमन राइट्स के वॉयलेशन को लेकर भी यही कंट्री आपको न्यूज़ में देखने को मिलेगी, ठीक है। तो उसको लेकर ये बताया गया कि आपका अपने एक तरीके से सेटबैक है इस तरह की रिपोर्ट। अकाउंटेबिलिटी आपकी कितनी है ह्यूमन राइट्स के मामले में, खासकर जो नॉर्थर्न प्रोविंस है श्रीलंका के अंदर जाफना, तमिल कम्युनिटी को लेकर ह्यूमन राइट्स के वॉयलेशन का इनके ऊपर हमेशा आरोप लगता है और जो कई बार प्रूव भी हो चुका है। नॉर्थ कोरिया ने बैलिस्टिक मिसाइल टेस्ट करी है, ईरान न्यूक्लियर टॉक्स कर रहे हैं। इनके अलावा नेपाल जो है, नेपाल की जो पार्लियामेंट है, उन्होंने यूनाइटेड स्टेट का जो ग्रांट है 500 मिलियन डॉलर का ये अप्रूवल कर दिया गया है। और क्योंकि 27 फरवरी इनके पास लास्ट डेट थी और यूनाइटेड स्टेट का गवर्नमेंट का मिलेनियम चैलेंज कॉरपोरेशन पैक्ट 2017 में एक इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट है और इसको रेटिफिकेशन करना ज़रूरी था। हालांकि ये जो रेटिफिकेशन है बहुत मुश्किल हुआ क्योंकि इनका पार्लियामेंट के अंदर और, अ, लोगों के द्वारा काफ़ी ज़्यादा विरोध हो रहा था कि कहीं ना कहीं नेपाल अपनी सोवरेनिटी, संप्रभुता को ही अंडरमाइन कर रहा है। ये कुछ सवाल इनके सामने थे और इन सब के बीच में ये भी बताया गया कि नेपाल जो है किसी स्ट्रेटेजिक मिलिट्री और सिक्योरिटी अलायंस जिसमें इंडो पैसिफिक स्ट्रेटजी है यूनाइटेड स्टेट की, इनका पार्ट नहीं बनने वाला है। तो The Hindu analysis में फ़िलहाल इतना ही, क्योंकि आज इकोनॉमी का पेज नहीं आता, रिव्यू आता है, तो इम्पोर्टेंट है। और जो टेक्स्ट वाला कॉलम उसमें भी स्विफ्ट के बारे में बताया गया, वो भी मैंने ब्रीफ में बताया है। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो आज के The Hindu में आपको देखने को मिलेगी और जो दो तीन सवाल पूछे गए हैं, कोशिश करिए सभी लोग उसको आंसर करें। धन्यवाद, जय हिंद।